हेलो बच्चा लोग, कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप लोग एकदम मस्त हो गए। मैं हूं तान्या मुंजाल और बेटा आज हम करने वाले हैं बहुत ही छोटा सा चैप्टर है और भाई उस चैप्टर का जो नेम है वो है आपका forms Of Market. तो भाई देखते हैं भाई, हम पहले तो ये देखते हैं भाई चैप्टर का नेम क्या है भाई, forms Of Market, ये आपको पता ही है। अब सबसे पहले जो हम पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में वो है भाई मार्केट क्या होती है। हमने ये पढ़ने वाले हैं कि forms Of Market क्या है। तो सबसे पहले ये समझेंगे कि मार्केट क्या होती है। आप बताओ मार्केट क्या होती है ना, बचपन से अब तक हम मार्केट जाते आए हैं, है ना, सब जाते हैं मार्केट। तो मार्केट क्या है? मार्केट मैम एक ऐसी जगह है, मार्केट एक ऐसी जगह है जहाँ दो लोग होते हैं। वो कौन से दो लोग होते हैं मैम? एक तो होता है बायर और एक कौन होता है, सेलर होता है। सेलर क्या करता है मैम? बेचता है सामान, और बायर क्या करता है मैम? बायर तो सामान खरीदने जाता है। तो वही तो है बेटा market. Market is a place where there are two parties. कौन सी दो पार्टी? एक होता है बायर और एक होता है सेलर, जिनका आपस में कांटेक्ट होता है। बायर क्या करता है? खरीदता है। सेलर क्या करता है? बेचता है अपने गुड्स और सर्विसेज को। यही बेटा आपका मार्केट होता है। तो फटाफट से एक बार डेफिनेशन देख लेते हैं मार्केट की। Market is a place, market एक ऐसी जगह है जहां पे there is a contact between buyers and sellers, जहां पे दो पार्टी का कांटेक्ट होता है, पहली कौन? बायर, और दूसरी कौन? सेलर। और वो क्या करते हैं? वो बेसिकली क्या करते हैं? सेल एंड परचेज करते हैं। किसका सेल एंड परचेज? गुड्स और सर्विसेज को खरीदते हैं या तो बेचते हैं। बायर खरीदता है और सेलर क्या करता है? बेचता है। बिल्कुल सही। तो ये तो होगी मैम मार्केट तो हमें आता है, ये तो बहुत इजी, हम अपने आप भी बना लेंगे। बिल्कुल। अब जो बेटा हम समझने वाले हैं वो है आपका forms of market. Forms of market यानी there are four types of market है। पहली जो आपकी टाइप है वो है आपका परफेक्ट कंपटीशन, दूसरा है आपका मोनोपोली, और तीसरा है आपका मोनोपोलिस्टिक, और चौथा है आपका ओलिगोपोली। देखो आपके जो सिलेबस में है ना बेटा, आपके सिलेबस में सिर्फ और सिर्फ परफेक्ट कंपटीशन है कि उसमें क्वेश्चन आ जाता है कई बार कि परफेक्ट कंपटीशन क्या है, उसके फीचर्स बता दो, या कई बार इतने सारे फीचर्स में से एक फीचर वो उठा के दे देगा तीन या चार नंबर का, एक्सप्लेन करो that feature. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पेपर में, मान के चलो या तो क्वेश्चन आ जाएगा परफेक्ट कंपटीशन के फीचर्स बताओ, या फिर एक फीचर उठा के दे देगा एग्जामिनर कि वो भाई उस फीचर को एक्सप्लेन करो तीन या चार नंबर के हिसाब से। ठीक है जी। तो ये आपके सिलेबस में है। बाकी जितने भी टाइप्स हैं, ये जो थ्री टाइप्स है ना, वो आपके सिलेबस में नहीं है, इसलिए हम उसको नहीं करने वाले। ठीक है जी। तो इसको हम परफेक्ट कंपटीशन मार्केट कहते हैं और इसी को हम इम्परफेक्ट, इम्परफेक्ट मार्केट भी बोल देते हैं। इम्परफेक्ट मार्केट भी जो तीन टाइप्स है ना, ये इम्परफेक्ट मार्केट्स हैं जो हमारे सिलेबस में नहीं है। तो फटाफट से टाइम वेस्ट ना करते हुए हम परफेक्ट कंपटीशन को पढ़ते हैं। भाई परफेक्ट कंपटीशन क्या है मैम? ये जो फीचर्स हैं वो हम पेपर में कैसे लिखेंगे?
देखो भाई, परफेक्ट कंपटीशन को आप डेफिनेशन भी ऐसे लिख सकते हो, perfect competition is a market where where there is large number of buyers and sellers who are selling a homogeneous product. ऐसे करके आप डेफिनेशन भी लिख सकते हो। फीचर्स आगे तो आप डेफिनेशन अपने आप बना सकते हो। अब फटाफट से हम चलते हैं फीचर्स की तरफ, एक एक पॉइंट को बहुत ही अच्छे से समझते हैं। मैं पहले ही बता दूं, ये जो पॉइंट है, एक तो ये इंपॉर्टेंट है, पेपर में खाली ये तीन नंबर का पूछ लिया जाता है, या फिर कई बार आपसे ये पूछ लिया जाता है ये वाला freedom of entry and exit, star mark कर लीजिए बेटा, स्टार मार्क। खाली तीन या चार नंबर का क्वेश्चन अकेला ये दे देते हैं, एक्सप्लेन करो freedom of entry and exit under perfect competition. ठीक है जी, तो करें शुरू। लो जी, तो सबसे पहले हम जो पॉइंट समझने वाले हैं वो है आपका large number of buyers and seller. इसको समझने से पहले सबसे पहले अब हम ये समझते हैं कि मैम ये परफेक्ट कंपटीशन होता क्या है, उसका एक एग्जांपल समझते हैं। हम समझ रहे हैं परफेक्ट कंपटीशन, परफेक्ट कंपटीशन, इसके फीचर को समझने से पहले एक एग्जाम्पल समझते हैं। वो एग्जाम्पल समझ आ गया, सारे के सारे फीचर्स आपको अच्छे समझ आ गए। अगर आपने कभी बेटा सुना होगा अनाज मंडी या ग्रेन मार्केट, जिसको आप बोल देते हो अनाज मंडी, सुना होगा, जहां पे क्या करते हैं फार्मर्स अपनी फसलों को बेचते हैं, गेहूं को बेचते हैं। वहां पे बेसिकली अनाज मंडी में क्या होता है, बहुत सारी दुकानें होती हैं, बहुत सारी क्या होती है, दुकानें होती हैं। ठीक है जी, जो फार्मर क्या आता है, फार्मर यहाँ पे आता है और अपनी फसलों को दुकानों, दुकानदार को बेच देता है। अब दुकानदार क्या करते हैं, फसलों को खरीदते हैं और हम जैसे कस्टमर्स को क्या करते हैं, फसलों को बेच देते हैं, वीट को, राइस को, ये सारी चीजें इसमें आती हैं। इसको हम कहते हैं अनाज मंडी। अब समझो, जो अगर आप देखते हो, अगर इसका जो हमने एग्जाम्पल लिया ग्रेन मार्केट, इसका जो हमने एग्जाम्पल लिया ग्रेन मार्केट, हम खुद जानते हैं बहुत सारे बायर्स हैं, हम बहुत सारे लोग हैं जो खरीदते हैं अनाज को, बहुत सारे लोग खरीदते हैं, और बेचने वाले जो सेलर्स हैं वो भी बहुत सारे होते हैं, बहुत सारे होते हैं। ठीक है जी। और अब एक चीज ध्यान दो, जो ये सेलर जो बेचते हैं ना, जो ये सेलर बेचते हैं वो अपनी मर्जी से किसी भी प्राइस पर नहीं बेच सकते। ऐसा नहीं है कि मान लो मेरी दुकान है, मेरी अनाज मंडी में एक दुकान है, मतलब मेरे पास कह सकती हूँ मैं गेहूं वगैरह बहुत भरा हुआ है और मैं कस्टमर्स को आगे बेचती हूँ, मैं अपनी मर्जी से प्राइस को डिसाइड नहीं कर सकती। जो प्राइस है बेटा वो पीछे से डिसाइड होता है on the basis of market forces of demand and supply. Market forces of demand and supply का मतलब क्या होता है, फटाफट से देखो। अब आप मुझे बताओ मैम डिमांड कर्व कैसे बनती है? मैम डिमांड कर्व तो डाउनवर्ड स्लोपिंग बनती है। मैम सप्लाई कर्व कैसे बनती है? मैम सप्लाई कर्व तो अपवर्ड स्लोपिंग बनती है। जहां पे आपकी डिमांड और सप्लाई कट कर जाए वो प्राइस को वो क्या कर देते हैं, फिक्स कर देते हैं।
देख रहे हो, मान लो यहाँ हजार पे था, ये हजार पे, दो हजार पे, तीन हजार पे, चार हजार पे, पाँच हजार पे, कहने का मतलब ये ले लो, जहां पे डिमांड और सप्लाई कट कर जाए वो प्राइस को फाइनल कर दिया, यानी चार हजार पे फाइनल कर दिया। मान लो ये हो गया एक बोरी अनाज चार हजार की, एग्जाम्पल ले लो, एक बोरी अनाज चार हजार की। जो ये रेट है ना, जो ये प्राइस है, वो दुकानदार ने खुद से डिसाइड नहीं किया, ये जो प्राइस है वो पीछे से डिसाइड हुआ है, इंडस्ट्री ने डिसाइड किया है। अब किसके बेसिस पे डिसाइड किया है? On the basis of market forces of demand and supply. Clear हुआ? सिंपल सी बात है, इतना याद रख लेना, अंडर परफेक्ट कंपटीशन जो भी इंडस्ट्री, जो भी फर्म है, जो भी बिजनेसमैन है, अपनी मर्जी से प्राइस को डिटरमिन नहीं करता, अपनी मर्जी से प्राइस डिसाइड नहीं कर सकता। पीछे से रेट आता है, उसी रेट पे वो आगे क्या कर पाएगा, बेच पाएगा, on the basis of market forces of demand and supply. इसलिए फर्म को बोला जाता है, इसलिए फर्म को बोला जाता है price taker, price taker, not a price maker, not a price maker. Price taker का मतलब क्या है? प्राइस को वो लेते हैं, जो पीछे से रेट आया ना, जो पीछे से रेट डिसाइड हो गया, वही प्राइस को वो क्या कर लेते हैं, फाइनलाइज कर देते हैं। These are price taker, not a price maker. Maker मतलब खुद से प्राइस डिसाइड नहीं कर सकते, पीछे से जो रेट आ रहा है प्राइस टेकर है, नॉट अ प्राइस मेकर। कई बार क्वेश्चन आ जाता है how firm, basically perfect competition में एक फर्म प्राइस टेकर है, प्राइस मेकर नहीं, एक्सप्लेन करो, तो आप यही पॉइंट्स एक्सप्लेन करोगे इसमें कि there are large number of buyers and sellers, बहुत सारे बायर्स हैं और बहुत सारे सेलर्स हैं, और जो सेलर है वो अपनी मर्जी से प्राइस डिसाइड नहीं कर सकता। जो प्राइस है वो पीछे से डिसाइड होता है on the basis of market forces of demand and supply. इसलिए जो फर्म है वो प्राइस टेकर है, प्राइस मेकर नहीं है। अगर एक, अगर एक फर्म थोड़ा सा भी रेट बढ़ा देगी ना, अब मान लो यहाँ पे क्या प्राइस डिसाइड हुआ था मैम, चार हजार पे डिसाइड हुआ था। अब जितनी भी फर्म्स है ना यहाँ पे, एक फर्म, दो फर्म, तीन फर्म, चार फर्म, जैसे जितनी भी फर्म्स है, अब सारी की सारी फर्म एक बोरी चार हजार रुपए की ही बेचेगी। अगर मैं ये बोलूं, ये वाला फर्म कह दे कि ना जी ना, मैं तो साढ़े चार हजार रुपए की बेचूंगी और बाकी सारे चार हजार रुपए की बेचेंगे, तो अब उसके कस्टमर्स कहाँ चले जाएंगे मैम, दूसरे दुकान पे चले जाएंगे। समझ पा रहे हो? क्योंकि सिंपल सी बात है, दूसरी दुकान पे चले जाने का मतलब ये है कि ऑब्वियस सी बात है, आप खुद सोचो ये महंगा बेच रहा है तो मैं कहाँ जाऊंगी, यहाँ जाऊंगी। इसलिए फर्म के अलाउड नहीं होता, परमिशन नहीं होता कि वो अपनी मर्जी से प्राइस को क्या कर सके, ऊपर नीचे कर सके। थोड़ा सा भी प्राइस अगर वो बढ़ा देगी ना, उसके सारे के सारे कस्टमर्स दूसरे दुकानदार पे चले जाएंगे।
समझ आया? इजी था, कोई मुश्किल नहीं था। तो यही है बेटा large number of buyers and sellers. इसमें आप क्या क्या पॉइंट डालोगे, आप इसमें फटाफट से देख लो। इसमें मैम क्या क्या पॉइंट डालेंगे, तो सबसे पहले ये पॉइंट लिखेंगे कि ma'am there are large number of buyers and sellers है, इसी वजह से जो फर्म है खुद की खुद से प्राइस डिसाइड नहीं कर सकती। A firm can't decide price by themselves, खुद से प्राइस डिसाइड नहीं कर सकती। प्राइस कौन डिसाइड करता है मैम? प्राइस को डिसाइड किया जाता है on the basis of, on the basis of market forces of demand and supply, इसकी बेसिस पे प्राइस को डिसाइड किया जाता है। मैम तीसरा पॉइंट इसमें क्या डालेंगे मैम? यही डालेंगे, थोड़ा सा भी प्राइस चेंज हो जाए, a slighter, a slighter rise in price leads to, leads to क्या कर पाएंगे अब? थोड़ा सा भी मैम अगर फर्म अपना प्राइस बढ़ा देगी तो उसके सारे के सारे कस्टमर कहाँ शिफ्ट हो जाएंगे मैम? दूसरी फर्म पे। Leads to reduce their customers, as reduce their customers, as their customers shifts to the, shifts to the other firm, दूसरी फर्म पे वो क्या हो जाएंगे, शिफ्ट हो जाएंगे। सिंपल सी बात है, मैं महंगा बेचूंगा तो वो मेरे कस्टमर कहाँ जाएंगे, मैं दूसरी फर्म पे जाएंगे, बिल्कुल सही। आगे मैम इसी के चक्कर में जो फर्म है मैम वो प्राइस क्या है, टेकर है, पीछे से जो रेट आ रहा है वही ले रही है, ना कि प्राइस मेकर नहीं है, not a price maker, not a price maker. और जो प्राइस है मैम वो क्या रहता है, हर बार कांस्टेंट रहता है। अब 4000 पे है तो मतलब वो 4000 ही रहेगा हर फर्म के लिए, वो अपना प्राइस ऊपर या नीचे नहीं कर सकती जब तक डिमांड और सप्लाई में चेंजेस ना आने की वजह से प्राइस में फ्लक्चुएशन ना आए, तब तक वो प्राइस में चेंज नहीं लेके आएंगी। तो वही वाली बात है, जहां डिमांड सप्लाई कट करेगी वो प्राइस को क्या कर देंगे भाई, फिक्स कर देंगे। क्लियर है इतना? अच्छे समझ आया? ये है आपका बेटा पहला पॉइंट। ये, ये पॉइंट डालोगे, इसलिए इसका डायग्राम पता है कैसे बनता है, क्या डायग्राम बनता है मैम? जो डायग्राम है वो क्या है, फर्म प्राइस टेकर है, प्राइस पीछे से डिसाइड होता है। मान लो अब 4000 पे जो प्राइस डिसाइड हुआ ना, वो हर बार क्या रहेगा, 4000 पे ही रहेगा, ठीक है। चाहे वो मैं इतनी क्वांटिटी ऑफ गुड्स बेचूं, इतनी क्वांटिटी, इतनी क्वांटिटी, इतनी क्वांटिटी, इतनी क्वांटिटी, इतनी क्वांटिटी, जितना मर्जी मैं सामान बेचूं, यहाँ आता है आपका प्राइस, यहाँ क्या आती है आपकी क्वांटिटी, जो होती है हमेशा यूनिट्स में, और प्राइस क्या होता है हमेशा रुपीस में। ये मेरा प्राइस है, ये मेरा ओरिजिन, ये मेरा वाई एक्सिस, ये मेरा एक्स एक्सिस, ये मेरा जो प्राइस है ना ओपी हमेशा क्या है, कांस्टेंट है। मैं प्राइस में चेंज नहीं ला सकती, हर फर्म के लिए ये प्राइस सेम है, चाहे वो इतनी क्वांटिटी ऑफ गुड्स बेचे, चाहे वो इतनी, चाहे इतनी, चाहे इतनी, चाहे इतनी, चाहे एक बोरी बेचूंगी तो भी चार हज़ार की बेचूंगी, अगर दो बोरी बेच रही हूँ तो कितने में बेचूंगी, आठ हज़ार की बेचूंगी, चार हज़ार प्लस चार हज़ार। कहने का मतलब हर बार मेरा प्राइस क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। डन है, बिल्कुल अच्छे समझ आ गया। तो यही है बेटा आपका टॉपिक। ओके है जी, तो पहला पॉइंट क्लियर हो गया। Large number of buyer and sellers में आप क्या-क्या पॉइंट्स डालने वाले हैं? मैम ये वाले पॉइंट्स हम डालने वाले हैं कि एक फर्म खुद की मर्ज-, खुद की मर्जी से प्राइस डिसाइड नहीं कर सकती, प्राइस को मार्केट फोर्सेस और डिमांड एंड सप्लाई के बेसिस पे डिसाइड किया जाता है। थोड़ा सा प्राइस बढ़ाएंगे तो कस्टमर बिल्कुल कम हो जाएंगे और कस्टमर कहाँ शिफ्ट हो जाएंगे, दूसरी फर्म पे शिफ्ट हो जाएंगे। इसलिए मैम हमारी जो फर्म है वो प्राइस टेकर होती है, प्राइस मेकर नहीं होती in case of perfect competition. बिल्कुल जी मैम, ये प्राइस कांस्टेंट वाला पॉइंट भी आप डाल सकते हो, ठीक है। लो जी, ये तो मैम अच्छे से आ गया हमें समझ। अब मैम दूसरा पॉइंट समझते हैं। मैम दूसरा पॉइंट क्या है हमारा, होमोजीनियस प्रोडक्ट। होमोजीनियस प्रोडक्ट, ये इरेज कर दूं बेटा, स्क्रीनशॉट लेना तो प्लीज ले लीजिए। ये सारी चीजें मैंने वहां एक्सप्लेन कर दी है। इसका ना हमेशा दिमाग में रख लेना अनाज मंडी वाला एग्जाम्पल कि भाई कोई भी दुकानदार से खरीदो, जो अनाज का रेट है, चाहे इधर से खरीदो, चाहे इधर से, चाहे इधर से, चाहे इधर से, हर दुकानदार एक, हर दुकानदार के पास एक ही रेट मिलेगा और वो रेट क्या है, वो पीछे से आता है, वो अपनी मर्जी से रेट को ऊपर या नीचे नहीं कर सकता। क्लियर है? ये है आपका परफेक्ट कंपटीशन, क्योंकि जो फर्म है वो क्या है भाई, price taker not a price maker. बिल्कुल। अब आगे देखो, होमोजीनियस प्रोडक्ट। होमोजीनियस प्रोडक्ट का मतलब होता है एक जैसे प्रोडक्ट है। एक जैसे प्रोडक्ट मतलब उसका साइज, उसकी क्वालिटी, उसका टेस्ट, टेस्ट, कलर, शेप, वेट, ये सारे के सारे जो फीचर्स है ना वो एक जैसे हैं। एग्जाम्पल लेते हैं, मान लो एग्जाम्पल ले रही हूं मैं, ये अनाज मंडी है, ठीक है, ये क्या है, अनाज मंडी है, बिल्कुल। यहाँ पे मान लो छह दुकानें हैं, अनाज मंडी में छह दुकानदार है जो अनाज बेचते हैं, ठीक है जी। चाहे इस दुकानदार के पास चले जाओ, चाहे इस दुकानदार के पास चले जाओ, चाहे इस दुकानदार के पास चले जाओ, चाहे इस पे, चाहे इस पे, चाहे इस पे, हर दुकानदार के पास जो गेहूं है ना, अनाज है, उसका कलर, उसका शेप, उसका साइज, उसका वेट, उसका जो टेस्ट है, वो सारे के सारे जो छोटा बड़ा जो भी ले लो वो क्या है, सेम ही है। चाहे इधर जाओ, चाहे इधर जाओ, चाहे इधर जाओ, चाहे इधर जाओ, चाहे इधर। ये इसको हम क्या कहते हैं, होमोजीनियस प्रोडक्ट है। एक जैसे जो मतलब उसका शेप, साइज, जो भी क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट है वो क्या है, एक जैसे है। इसलिए, इसलिए सेलर अपनी मर्जी से प्राइस को नहीं बढ़ा सकता। क्यों नहीं बढ़ा सकता? अगर थोड़ा सा भी प्राइस बढ़ेगा तो कस्टमर चले जाएंगे दूसरी दुकान पे। अगर मैं यहां ले लेती हूँ, एग्जाम्पल लो, छह दुकानदार थे, छह दुकानदार के पास होमोजीनियस प्रोडक्ट थे, जो अनाज था वो हर दुकानदार के पास एक जैसा था, मान लो क्वालिटी सबके पास एक जैसी थी, जिसमें शेप, कलर, साइज, टेस्ट सब एक जैसा था, ठीक है जी, गेहूं का दाना, ठीक है। अब मान लो हर पीछे से जो रेट डिसाइड हुआ, मान लो एग्जांपल ले लेती हूँ मैं, पीछे से जो रेट डिसाइड हुआ हजार रुपए का हिसाब से डिसाइड हुआ, मतलब एक हजार पे एक बोरी का मान लो रेट डिसाइड हुआ, चाहे वो यहाँ पे चले जाए तो भी एक हजार रुपए का मिलेगा, यहाँ जाए तो भी एक हजार, यहाँ जाए तो भी एक हजार, यहाँ जाए तो भी एक हजार, यहाँ जाए एक हजार, यहाँ पे भी एक हजार पे रेट है। अगर ये दुकानदार, अगर ये दुकानदार पंद्रह सौ रुपए में बोरी बेच रहा है और बाकी दुकानदार हजार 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 रुपए में बेच रहे हैं, तो आप बताओ भाई इसके कस्टमर्स कहाँ जाएंगे? मैम दूसरी दुकान पे जाएंगे। बिल्कुल मैम दूसरी दुकान पे जाएंगे। क्यों जाएंगे? क्योंकि मैम थोड़ा सा प्राइस बढ़ाएंगे तो कस्टमर दूसरी दुकान पे जाएंगे ही ना, क्योंकि मैम प्रोडक्ट तो होमोजीनियस है ना। होमोजीनियस मतलब हर दुकान पे एक जैसा सा प्रोडक्ट मिल रहा है, ऐसा तो है नहीं कि इस दुकान पे ज्यादा अच्छा मिल रहा है वहां पे कम मिल रहा है, तो कोई नहीं अच्छा मिल रहा है तो महंगा ही खरीद लेता हूँ, ऐसी तो कोई सिचुएशन ही नहीं है। जब प्रोडक्ट ही होमोजीनियस है तो फायदा ही क्या है यहाँ से महंगा खरीदने का, मैम दूसरी दुकान से खरीदेंगे ना। वही वाली बात कर रहे हैं बेटा यहाँ पे, जो प्रोडक्ट है वो होमोजीनियस है। होमोजीनियस का मतलब है there is zero degree of product, zero degree of product differentiation, product differentiation यानी प्रोडक्ट में कोई भी डिफरेंस नहीं है, जीरो डिग्री मतलब कोई भी डिफरेंस नहीं है। सारी की सारी छह दुकान है ना, तो छह दुकानें के पास जो प्रोडक्ट की क्वालिटी, साइज, जो भी है, वेट, हर एक चीज हर दुकानदार के पास जब सेम मिल रहा है तो मैं रेट को नहीं बढ़ा सकता कि मैं प्रॉफिट कमाऊं, पैसा कमाऊं तो मैं चल प्राइस बढ़ा दूं, नहीं बढ़ा सकता। क्यों नहीं बढ़ा सकता? थोड़ा सा रेट बढ़ाएंगे तो मैम कस्टमर चले जाएंगे दूसरी दुकान पर। यही है आपका होमोजीनियस प्रोडक्ट का फीचर। क्लियर है बेटा? बिल्कुल क्लियर है मैम ये वाला पॉइंट भी। लो जी चलें आगे। इसलिए इसको बोल देते हैं बेटा, ये लिख सकते हो आप, इसको हम बोलते हैं zero degree of product differentiation भी बोला जाता है होमोजीनियस प्रोडक्ट को, क्योंकि कोई भी प्रोडक्ट में कहीं पे भी चले जाओ हर जगह प्रोडक्ट सेम है, होमोजीनियस है, तो जो भी डिफरेंस है ना प्रोडक्ट में वो जीरो है, बिल्कुल कोई डिफरेंस ही नहीं है बेसिकली। अब आज नेक्स्ट है मैम परफेक्ट नॉलेज, कर दूं इरेज? लो जी मैम ये तो कर दिया इरेज। लो जी मैम ये हम कर रहे हैं इरेज। चलो अब मैम ये बताओ परफेक्ट नॉलेज का मतलब क्या है? मैं बेटा यहाँ परफेक्ट नॉलेज का मतलब खुद बताओ। परफेक्ट मतलब कंप्लीटली, नॉलेज मतलब ज्ञान, यानी जो बायर है ना, जो खरीद रहा है उसको पूरा पता है, पूरा ज्ञान है कि भाई मार्केट में क्या रेट चल रहा है, क्योंकि बेसिकली क्या होता है टीवी में न्यूज़ पे आ जाता है कि बेसिकली गेहूं की एक बोरी का क्या रेट चल रहा है, है ना। तो वही वाली बात करें, परफेक्ट नॉलेज है बायर्स को कि भाई मार्केट में क्या रेट चल रहा है, क्या क्वालिटी होनी चाहिए प्रोडक्ट की, Buyer is very well aware about the product, about the price of the product, इसी वजह से सेलर उसमें छेड़छाड़ नहीं कर सकता। जब बायर को पता है भाई मार्केट में हजार पे एक बोरी का रेट चल रहा है, तो सेलर अपनी मर्जी से प्राइस को नहीं बढ़ा सकता, क्योंकि अगर सेलर ने रेट बढ़ा दिया तो भाई कस्टमर्स कहाँ चले जाएंगे मैम, दूसरी दुकान पर चले जाएंगे। वही वाली बात है, ये आपकी अनाज मंडी, ये इसमें क्या है मैम, सेलर है। अगर एक भी सारे के सारे बायर्स को परफेक्ट नॉलेज है, अगर एक सेलर ने थोड़ा सा भी रेट बढ़ा दिया तो मैम कस्टमर कहाँ चले जाएंगे, दूसरी दुकानों पे चले जाएंगे। वही है बेटा परफेक्ट नॉलेज, यानी the buyer has aware, buyer को इतनी अवेयरनेस है, उसको पता है कि भाई मार्केट में क्या रेट चल रहा है, इसलिए सेलर उसके साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकता, क्योंकि सेलर ने अगर थोड़ा सा भी रेट बढ़ा दिया तो बायर चले जाएंगे दूसरी दुकान पर। क्लियर है? चलो जी, तो ये है आपका परफेक्ट नॉलेज का पॉइंट। अब आगे जो चलते हैं वो है आपका freedom of entry and exit. बहुत ही ध्यान से समझेंगे, बहुत ही ध्यान से समझेंगे। मैं तो ये सोच रही हूँ इसको लास्ट में समझाते हैं क्योंकि आराम से टाइम लेके समझाएंगे। पहले फटाफट से ये तीन पॉइंट्स कंप्लीट कर लेते हैं, छोटे छोटे से पॉइंट्स हैं, ये पढ़ लेते हैं, लास्ट में आराम से इसको समझेंगे। और इसको भाई स्टार मार्क कर लेना, लास्ट तक बने रहना वीडियो पे, लास्ट में समझेंगे बिल्कुल, ठीक है। बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस पूरी की पूरी परफेक्ट कंपटीशन के फीचर्स में से। क्लियर है? तो फटाफट से एक बार ये तीन पॉइंट समझ लेते हैं, फिर लास्ट पे आते हैं फोर्थ इस वाले पॉइंट पे, ठीक है। पह-, फिफ्थ पॉइंट है आपका इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग। इंडिपेंडेंट मतलब आजादी, एक फर्म के पास पूरी इंडिपेंडेंस है, वो अपनी मर्जी से डिसीजंस ले सकता है, यानी कार्टल्स नहीं बनते यहाँ पे, कार्टल्स नहीं बनते। अब बच्चे पूछ रहे हैं मैम ये कार्टल्स क्या है? बेटा कार्टल्स एक ग्रुप ऑफ पीपल होता है, ग्रुप ऑफ पीपल है जो डिसीजंस लेते हैं, जो डिसीजंस लेते हैं कि प्रोडक्ट का क्या प्राइस होगा, कहाँ से सामान खरीदना है, कहाँ पे सामान बेचना है, किनको सामान बेचना है, कहाँ से खरीदना है, कहाँ पे बेचना है, क्या प्राइस होगा, हर एक चीज कार्टल्स का मतलब होता है ग्रुप ऑफ पीपल है वो डिसाइड करते हैं। यहाँ पे in case of perfect competition कोई भी कार्टल्स नहीं होते, कोई भी ग्रुप ऑफ पीपल नहीं बनता। एक फर्म इंडिपेंडेंट है, उसको जो डिसीजन लेने अपने, अपनी फर्म से रिलेटेड तो वो ले सकती है, लेकिन जो प्राइस का डिसीजन है वो किसके बेसिस पे लिया जाता है? On the basis of market forces of demand and supply. Clear है? तो यही है इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग में आप एक वर्ड जरूर लिखने वाले हो कि in case of perfect competition कोई भी कार्टल्स नहीं बनते। कहने का मतलब ये है यहाँ पे कोई भी ग्रुप ऑफ पीपल नहीं होते जो अपनी मर्जी से जो भी अपना क्या कहते हैं अपनी चलाए, ये होगा भाई, ये होगा, ये होगा, ऐसा कुछ नहीं है। कोई कार्टल्स नहीं बनते, कोई ग्रुप ऑफ पीपल नहीं है, कोई ग्रुपिज्म नहीं होता। यहाँ पे जो फर्म है, मेरा बिजनेस है, मैं अपनी मर्जी से कुछ भी करना चाहूँ तो मैं कर सकती हूँ कि भाई मुझे कौन से फार्मर से खरीदना है, किन को बेचना है, everything is, every decision is taken by me, मेरा बिजनेस है।
क्लियर है? अब देखो भाई नेक्स्ट है independent decision making. Independent decision making ये तो हो ही गया सच। आगे है परफेक्ट मोबिलिटी। परफेक्ट मोबिलिटी का मतलब क्या है, ये कर दो इरेज। इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग में कार्टल्स वर्ड को लिख लेना, स्टार मार्क कर लेना, ये वर्ड आपको लिखना पड़ेगा पेपर में, ठीक है जी। कुछ वर्ड होते हैं ना जो पेपर में टीचर ढूंढता है, ये वर्ड लिखा हुआ कि नहीं लिखा हुआ, वो वर्ड होते हैं, ठीक है जी। अब है perfect mobility. Perfect mobility, mobility का मतलब क्या होता है, शिफ्ट होना एक जगह से दूसरी जगह। यहाँ पे in case of perfect competition क्या होता है बेटा, जो लेबर है ना वो इजीली, जो पर्सन है वो इजीली एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हो सकता है। मैम अभी तक कुछ समझ नहीं आया तो आ जाओ एग्जाम्पल पे, लो जी आ जाओ एग्जाम्पल पे। मान लो दो अनाज मंडी ले रही हूं मैं, एक अनाज मंडी हरियाणा की है, एक हरियाणा में अनाज मंडी है, एक अनाज मंडी ले रही हूं मैं पंजाब की। किसकी ले रही हूं मैं, पंजाब की ले रही हूं मान लो, ठीक है जी। एक हरियाणा है, एक क्या है आपका पंजाब है। मान लो यहाँ पे क्या है, दुकानें हैं, ये भी क्या है, चार दुकानें हैं मान लो अनाज मंडी के अंदर, ठीक है जी। मान लो एक लेबर है, एक लेबर है जो इस दुकान पे काम करता था, जो इस दुकान पे काम करता था, लेकिन उसने देखा कि हरियाणा में मुझे ज्यादा पैसा नहीं मिल रहा, हरियाणा में मुझे ज्यादा दिहाड़ी नहीं दे रहे, वो वेजेस नहीं दे रहे, लेकिन उसने पंजाब में चेक किया तो पंजाब में उसने देखा कि मुझे यहाँ पे दिहाड़ी महीने के पाँच हजार रुपये दे रहे हैं मान लो, वहां पे मुझे नौ हजार रुपये दिहाड़ी मिलेगी, वहां पे मुझे मान लो नौ हजार रुपये दिहाड़ी मिलेगी। तो उसने कहा यार मैं तो वहां ही जाता हूँ, वहां मैं थोड़ा पैसा ज्यादा कमा लूंगा। तो अब देखो ये जो पर्सन है वो इजीली मोबाइल मतलब शिफ्ट हो सकता है एक जगह से दूसरी जगह, वहां जाके काम कर सकता है। क्यों कर सकता है? क्योंकि उसको परफेक्ट नॉलेज है रिगार्डिंग प्रोडक्ट। क्योंकि चाहे अनाज मंडी यहाँ पे हो चाहे अनाज मंडी यहाँ पे हो, अनाज का ही बिजनेस है ना, वहां पे भी अनाज का ही बिजनेस है। उस लेबर को पूरी नॉलेज है भाई, अनाज की नॉलेज है, कैसे कट्टे उठाने हैं, कहाँ पे कट्टे रखने हैं, है ना, वो जो बोरी है जिसमें अनाज गेहूं है, कहाँ से लाना है, कहाँ पे रखना है, उसको पूरी नॉलेज है। वो जो प्रोडक्ट है वो क्या है, होमोजीनियस प्रोडक्ट है, इसलिए उसको पूरी नॉलेज है रिगार्डिंग प्रोडक्ट। चाहे वो यहाँ काम करे चाहे वो यहाँ काम करे, उसको कोई दिक्कत नहीं आएगी काम करने में, है ना, एक जैसा ही काम है। क्लियर है? क्लियर है? तो वही वाली बात है, परफेक्ट मोबिलिटी है, यानी एक पर्सन एक जगह से दूसरी जगह इजीली शिफ्ट हो सकता है, चाहे वो ज्यादा पैसा कमाना हो चाहे कोई भी रीजन हो। क्लियर है? बिकॉज होमोजीनियस प्रोडक्ट है तो वो इजीली एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है, उस पर्सन को परफेक्ट नॉलेज है रिगार्डिंग प्रोडक्ट। क्लियर है? चले, इजी था, यहां तक तो कोई इश्यू नहीं होगा। अब देखो क्या, अब जो अगला पॉइंट है बेटा आपका, no transportation cost. No transportation cost, देख लो भाई सीधी सी बात है।
अब मैंने क्या बोला, मैं market forces of demand and supply के बेसिस पे रेट निकला हजार पे एक बोरी। मैम हजार पे एक बोरी का रेट निकला तो सारी की सारी फर्म्स को भाई हजार रुपए में ही बेचना पड़ेगा। वो हजार रुपए से एक रुपया ऊपर नहीं करेगी भाई। क्यों ऊपर नहीं करेगी? क्योंकि कस्टमर कहाँ चलेंगे जाएंगे मैम, दूसरी वाली जगह, है ना। कस्टमर को क्या है, परफेक्ट नॉलेज है मैम, हमने पढ़ा ना, परफेक्ट नॉलेज है कस्टमर को, थोड़ा सा रेट बढ़ाएंगे तो कस्टमर दूसरी जगह चले जाएंगे। वही नो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट का मतलब है कि कोई भी सेलर अपना रेट नहीं बढ़ा सकता। अब जो हजार पे पीछे से आया है वो ये नहीं कह सकता कि मैं इसके अंदर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ऐड कर दूं, मैं इसके अंदर प्रमोशनल क्या कह सकती हूँ, मैं प्रमोशन का खर्चा, एडवर्टाइजमेंट का खर्चा इसमें ऐड कर दूं और मैं बारह सौ रुपए की एक बोरी बेचूं। नहीं कर सकते इसके अंदर ऐड। कोई भी ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा, कोई भी प्रमोशनल एक्सपेंडिचर, कोई भी एडवर्टाइजमेंट करी है, कुछ भी आपने ऐसा किया अपनी सेल्स को बढ़ाने के लिए, कोई भी ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा आप अपने प्राइस में ऐड नहीं कर सकते। जो प्राइस है वो फिक्स्ड है, वो कांस्टेंट रहेगा हजार पे, उससे एक रुपया ऊपर नहीं कर सकते आप, समझ रहे हो? और सारे के सारे सेलर्स को इसी पे बेचना पड़ेगा, वो अपनी मर्जी से कोई भी सेलर अपना प्राइस नहीं बढ़ा सकता। ये बात है नो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट पे कि कोई भी सेलर उसके अंदर अपने प्रोडक्ट के प्राइस में कोई भी दूसरे खर्चे ऐड या कोई भी ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा ऐड नहीं कर सकता। नो सेलर इज अलाउड। क्यों? क्योंकि जैसे ही वो बढ़ा देगा उसका प्रोडक्ट महंगा हो जाएगा, प्रोडक्ट महंगा हो जाएगा तो सिंपल सी बात है कस्टमर कहाँ जाएगा मैम, दूसरी जगह। सिंपल सी बात है, अगर एक अनाज मंडी में एक दुकानदार ऐ-, ऐसा कर रहा है तो क्या करूंगा मैं, दूसरे दुकानदार के पास चला जाऊंगा। सिंपल इजी, यहां तक कोई मुश्किल बिल्कुल नहीं। तो याद रखने वाला, जो रेट पीछे से आता है ना बेटा, उसमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं कर सकते। जो रेट पीछे से इंडस्ट्री ने डिसाइड कर दिया, जो गवर्नमेंट ने डिसाइड कर दिया on the basis of market forces और डिमांड एंड सप्लाई के बेसिस पे, आप अपनी मर्जी से उस रेट में कोई भी छेड़छाड़, कोई भी ऊपर नीचे नहीं कर सकते। क्योंकि थोड़ा सा भी प्राइस में अगर आपने ऊपर कर दिया ना कि मैं प्रॉफिट ज़्यादा कमा लूँ, तो मेरे सारे के सारे कस्टमर इधर से उधर हो जाने हैं, है ना, और मैं सारे अपने कस्टमर्स खो दूंगा। क्लियर है? और कोई भी बिजनेसमैन नहीं चाहता कि मेरे कस्टमर कहीं और चले जाए। क्लियर है? समझ आया? बहुत इजी है, वही वाली बात है। बस एक पॉइंट रह गया, freedom of entry and exit. फिर लगभग हमारा चैप्टर कवर हो गया है। आगे कुछ पॉइंट्स हैं जो हम करेंगे, बट वो इजी हैं, वो हमने सारे पढ़ लिए हैं इसी में। लो जी, अब जो हम बात करने वाले हैं वो है आपका freedom of entry and exit. मैं यही लिख रही हूँ, देखो, freedom of entry and exit, ठीक है। फ्रीडम का मतलब क्या होता है मैम? आजादी। फ्रीडम का मतलब क्या है? आजादी। किस चीज की आजादी है? एंटर करने की भी, अरे किस चीज की आजादी है? एंटर करने की भी, और एग्जिट का मतलब छोड़ के जाने की भी। अगर मैं एक एग्जांपल लूं, एग्जांपल से समझो, पहले एक एग्जांपल लेते हैं फिर समझते हैं। मान लो यहाँ पे चार दुकानें थी, अनाज मंडी के अंदर चार दुकानें थी, ठीक है। इस बिजनेस में बहुत पैसा कमा पा रहे थे लोग, लोगों ने बहुत पैसा कमा लिया, बहुत प्रॉफिट कमाने लगी थी इस बिजनेस में, ठीक है। तो क्या हुआ, इस चक्कर में बहुत सारे लोग देखने लगे यार इस बिजनेस में तो बहुत पैसा है, इस बिजनेस में तो बहुत मुनाफा हो रहा है लोगों को, तो ऐसा करते हैं हम भी ये बिजनेस खोल लेते हैं। तो यहाँ पे लोगों को फ्रीडम है कि वो एंटर कर सकती है मार्केट में, यानी मैंने भी एक दुकान खोल ली, एक और पर्सन है उसने भी एक और दुकान खोल ली। तो ये क्या बात कर रहे हैं, फ्रीडम ऑफ एंट्री है कि अगर मान लो इस बिजनेस में प्रॉफिट हो रहा है और कोई पर्सन अपना खुद, और वो चाहता है कि भाई बहुत प्रॉफिट हो रहा है, मैं भी वो प्रॉफिट कमा लूं, मैं भी वो पैसा कमा लूं, तो कोई भी पर्सन आ सकता है, उसको फ्रीडम है, आजादी है ऑफ एंट्री, कोई भी अपना बिजनेस यहाँ पे आके खोल सकता है, कोई रोक टोक नहीं। क्लियर है? अब है freedom of exit. Freedom of exit का मतलब क्या है? एग्जिट का मतलब क्या है भाई? छोड़ के जा सकते हैं कभी भी, है ना। अब देखो भाई उसको पूरी आजादी है। पहले क्या था फ्रीडम ऑफ एंट्री की, भाई अगर मान लो प्रॉफिट हो रहा है तो कोई भी फर्म आ सकती है, एंटर कर सकती है। अब क्या बात कर रही हूं मैं, अगर मान लो यहाँ पे इस बिजनेस में नुकसान हो रहा है, लोगों को लॉसेज में जा रही है, तो अगर कोई जाना चाहे दुकानदार तो भाई वो छोड़ के जा सकता है। मान लो उसने सोचा यार बहुत नुकसान हो रहा है इस बिजनेस में, मैं छोड़ देता हूँ, मैं अपना बिजनेस ही छोड़ देता हूँ, तो वो भाई छोड़ के जा सकता है, यानी फ्रीडम ऑफ एग्जिट भी है। यही बात कर रहे हैं freedom of entry and exit की, कि कोई भी पर्सन आ भी सकता है अगर उसको लगता है भाई इस बिजनेस में तो बहुत प्रॉफिट है, अगर उसको लगे कि भाई इस बिजनेस में बहुत नुकसान है तो भाई वो छोड़ के कट भी सकता है। वो वाली बात है भाई, freedom of entry and exit बहुत ईजी है। तो अब यहां तक तो मैम कुछ था ही नहीं, है ना। अब जो बेटा जो मेन ट्विस्ट आ रहा है ना इसके अंदर, वो हम बात करें, इतना क्लियर है। सबसे पहले आप ये लिखोगे freedom of entry and exit में कि कोई भी फर्म आ सकता है और कोई भी फर्म छोड़ के जा सकता है। अगर उसको लग रहा है कि इस बिजनेस में प्रॉफिट है तो कोई भी फर्म एंटर कर सकता है। अगर उनको लग रहा है कि इस बिजनेस में बहुत ज्यादा लॉसेज हो रहे हैं हमें, तो वो कोई भी फर्म यहाँ से कट भी सकता है, यानी एग्जिट भी कर सकता है। ठीक है जी। अब जो मैम मैं जो हम मेन बात करने वाले हैं ना यहाँ पे, वो हम बात करने वाले शॉर्ट रन और लॉन्ग रन के केस की। शॉर्ट रन और लॉन्ग रन का केस बड़े ही ध्यान से समझ लेना बेटा। In case of long run, in पहले हम शॉर्ट रन ही पढ़ लेते हैं, चलो। In case, in case of short run, और दूसरा ले लेते हैं हम in case of long run, in case of long run.
समझो बेटा, in case of short run तीन टाइप के प्रॉफिट्स हो सकते हैं। In case of short run एक फर्म को तीन टाइप, शॉर्ट रन का मतलब छोटे पीरियड ऑफ टाइम के बारे में बात कर रहे हैं कि मान लो दो चार दिन में मैं नॉर्मल प्रॉफिट भी कमा सकती हूँ, बिल्कुल छोटे टाइम में मैं नॉर्मल प्रॉफिट भी कमा सकती हूँ, या तो मैं एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट भी कमा सकती हूँ, बहुत ज्यादा एक्सट्रीम प्रॉफिट भी कमा सकती हूँ, वो वाली बात है, एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट भी कमा सकती हूँ, एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट भी कमा सकती हूँ, या फिर शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में मुझे मे बी लॉसेस भी हो सकते हैं। क्या हो सकता है, मुझे लॉसेस भी हो सकता है। तो शॉर्ट पीरियड में तीन टाइप की सिचुएशन हो सकती है। या मान लो मेरा बिजनेस सही सही चल रहा है तो मुझे नॉर्मल प्रॉफिट हो सकता है, अगर मान लो मेरा बिजनेस बहुत फाड़ू चल रहा है तो मान लो मुझे एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट भी हो सकता है। मान लो मेरे बिजनेस पे कोई चढ़ ही नहीं रहा, कोई ग्राहक ही नहीं आ रहा, मान लो मुझे लॉस भी हो सकता है, मेरी सेल नहीं हो रही तो मेरा लॉस भी हो सकता है। तो in case of short run क्या होता है आपका, तीन टाइप के बेसिकली प्रॉफिट्स हो सकते हैं। एक होता है आपका एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट, एक होता है आपका, एक होता है नॉर्मल प्रॉफिट, एक होता है आपका एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट, और तीसरा क्या हो सकता है आपका लॉसेस हो सकता है। लेकिन ma'am in case of long run, in case of long run आपको सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट होता है, सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट होता है। मैम बात कुछ समझ नहीं आई है। मैम शॉर्ट रन में आप कह रहे हो तीन टाइप की चीजें हो सकती है। शॉर्ट रन मतलब मेरा बिजनेस चल रहा है, मतलब बिजनेस में एक बार तो मैं नॉर्मल प्रॉफिट भी कमा सकती हूँ, एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट भी कमा सकती हूँ और एक्स्ट्रा नॉर्मल लॉसेस भी कमा सकती हूँ। बट लॉन्ग रन के बारे में बात करें कि मेरा बिजनेस बहुत लंबे समय से चले, अगर लंबे समय की बात करूँ तो लंबे समय तो मैं इंसान सिर्फ और सिर्फ क्या कमाता है, एक बिजनेस क्या कमाता है मैम, सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट कमाता है, कुछ समझ नहीं है। तो बेटा आ जाओ, आ जाओ भाई, in case of long run, in case of long run एक बिजनेस क्या कमाता है मैम, सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट कमाता है। मैम ये तो अभी आपने बोला है, हमें समझ नहीं आया, आपने बोला है कि मैम क्या हो सकता है कि सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट कमाता है, बट कैसे? तो बेटा आ जाओ, दो केसेस में हम इसको समझेंगे। दो केसेस में हम क्या समझेंगे, मान लो, मान लो एक फर्म है, मान लो ये अनाज मंडी है, उसमें ये फर्म है, उस फर्म को मान लो हो रहा है extra normal profit, extra normal profit. Ma'am extra normal profit, अच्छा मैम उसको इतना सारा प्रॉफिट हो रहा है। यस, उस बिजनेस में, इस फॉर्म में, अनाज मंडी में जो बिजनेस में बहुत प्रॉफिट कमा रहे हैं, तो बहुत सारी अब फर्म सोच रही हैं, बहुत सारे बिजनेसमैन सोच रहे हैं यार बहुत प्रॉफिट है इस बिजनेस में, तो बहुत पैसा कमा रहे हैं यार यहाँ पे, तो हम भी यहाँ पे बिजनेस खोलते हैं, हम भी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो अब क्या हुआ, बहुत सारी फर्म्स ने यहाँ पे अपना बिजनेस खोलना शुरू कर दिया।
बहुत सारी फर्म्स आ गई, बहुत सारी अब क्या खुल गई, फर्म्स आ गई, अनाज मंडी में बहुत सारी दुकानें आ गई, है ना, दुकानदार आ गए कि उन्होंने भी ये धंधा खोल लिया, बिजनेस खोल लिया। अब क्या था सिचुएशन, क्या थी मैम, एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट की सिचुएशन थी, बहुत प्रॉफिट कमा रहे थे, बहुत प्रॉफिट कमा रहे थे, तो बहुत सारी क्या आ गई थी, फर्म्स आ गई थी। मैम बहुत सारी फर्म्स आने से क्या हो गया था, सप्लाई बढ़ गई थी, सप्लाई बढ़ गई थी, क्योंकि हर दुकानदार अगर अनाज रखेगा, हर दुकानदार अनाज रखेगा तो सप्लाई ऑफ अनाज क्या होगी, बढ़ गई। लेकिन डिमांड तो मैम कितनी है, मैम डिमांड तो उतनी है ना लोगों की जितनी पहले थी, मैम डिमांड तो लोगों की उतनी है जितनी पहले थी, लेकिन सप्लाई बढ़ गई, बेचने वाले बढ़ गए। अब क्या होगा, अब आप खुद सोचो मैम, जिस चीज की सप्लाई ज्यादा है डिमांड कम है, सप्लाई ज्यादा है डिमांड कम है, तो उसका प्राइस क्या हो जाएगा मैम, कम हो जाएगा, बिल्कुल प्राइस क्या हो जाएगा, कम। जहां पे पहले बिजनेस एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट कमा रहे थे, प्राइस कम हो गया, रेट कम हो गया, मुनाफा कम होगा, तो वही एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट कहाँ पे कन्वर्ट हो जाएगा भाई मैम, नॉर्मल प्रॉफिट में कन्वर्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, नॉर्मल प्रॉफिट में कन्वर्ट। देखो मैं दोबारा से बता रही हूँ क्या कहानी बताई हमने। देखो भाई शॉर्ट रन में तो तीन टाइप के केसेस हो सकते हैं, एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट भी हो सकता है, एक्स्ट्रा नॉर्मल लॉसेस भी हो सकता है बेसिकली, या फिर इसको लॉसेस भी कह दो, या फिर नॉर्मल प्रॉफिट भी हो सकता है, ठीक है जी। लेकिन लॉन्ग रन में एक फर्म सिर्फ सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट कमाती है। लेकिन हम दो केसेस पढ़ेंगे यहाँ पे। पहला जो केस मैंने उठाया है वो है आपका एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट का, कि मान लो एक मान लो जो फर्म है अनाज मंडी के बिजनेस में जो फर्म्स है, दुकानदार है, वो बहुत पैसा कमा रहे हैं, तो दूसरे दुकानदार बाहर के लोग थे, उनको लगा यार इस बिजनेस में तो बहुत प्रॉफिट है, हम भी इस बिजनेस में आते हैं, हम भी बिजनेस खोलते हैं, है ना। तो इस चक्कर में बहुत सारे बिजनेसमैन आ गए, उन्होंने भी वो बिजनेस खोल लिया। अब सप्लाई बढ़ गई है ना, गेहूं की सप्लाई बढ़ गई, ऑब्वियसली सप्लाई बढ़ गई है, डिमांड लोगों की तो उतनी है। अब जब सप्लाई ज्यादा डिमांड होती है तो प्राइस क्या हो जाएगा, कम। प्राइस क्या हो जाएगा, कम। जैसे ही प्राइस कम होगा, जहां पे उनको एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट हो रहा था, वही एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट अब किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, आपका नॉर्मल प्रॉफिट में हो जाएगा। वही बात करें, extra normal profit will be wiped out, खत्म हो जाएगा and converted into a normal profit. Clear है? अब मैम दूसरा केस समझते हैं। मैम मान लो, मान लो बिजनेस में हो रहा था एक्स्ट्रा नॉर्मल लॉसेस। मैम क्या हो रहा था, एक्स्ट्रा नॉर्मल लॉसेस। तीन सिचुएशन थी, एक होता एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट, एक होता एक्स्ट्रा नॉर्मल लॉसेस, एक होता नॉर्मल प्रॉफिट। लेकिन लॉन्ग रन में क्या करें मैम, सिर्फ और सिर्फ क्या कमाते हैं भाई, नॉर्मल प्रॉफिट कमाते हैं। अब जो बाकी की दो बची हुई सिचुएशन उसको ले लेते हैं भाई। मैम अगर मान लो एक्स्ट्रा नॉर्मल लॉसेस हो रहा है, एक्स्ट्रा नॉर्मल लॉसेस हो रहा है, तो क्या हुआ कि मैम इतना लॉस हो रहा है इस बिजनेस में, तो अब क्या हुआ मैम, दुकानदार को लगा यार बहुत बिजनेस में लॉस हो रहा है, छोड़ के चले गए यार, और कोई बिजनेस खोलते हैं, इस बिजनेस में तो पैसा नहीं है, है ना, इस बिजनेस में पैसा नहीं है, कहीं और पैसा लगाते हैं। तो बहुत सारे दुकानदार अपनी दुकान छोड़ के कहीं और इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया, तो बहुत सारे दुकानदार चले गए, एग्जिट कर दिया। तो क्या कर दिया मैम, उन्होंने एग्जिट कर दिया, क्योंकि फ्रीडम थी ना एंट्री और एग्जिट की, कोई भी आ सकता है कोई भी जा सकता है। तो बहुत सारे दुकानदार चले गए छोड़ के अपना बिजनेस। तो इस चक्कर में क्या हुआ मैम, अब सप्लाई कम होगी क्योंकि दुकानदार कम हो गए, सप्लाई कम होगी, लेकिन डिमांड तो मैम उतनी है। सप्लाई पहले इतनी थी, डिमांड इतनी थी, अब सप्लाई मैम धीरे धीरे कम होगी, डिमांड क्या है, ज्यादा है। अब क्या होगा मैम, अब मैम प्राइस बढ़ जाएगा क्योंकि डिमांड ज्यादा है, सप्लाई क्या है, कम है, सप्लाई कम है, बेचने वाले कम, खरीदने वाले ज्यादा है, तो अब प्राइस बढ़ जाएगा ज्यादा। जहां पे लॉसेज हो रहे थे वही लॉसेज कन्वर्ट हो गए, क्या हो जाएगा फिर से, नॉर्मल प्रॉफिट। जहां पे एक्स्ट्रा नॉर्मल लॉसेज हो रहे थे वो फिर से कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, into a normal profit. Clear हुआ, अच्छे समझ आया? यही बात कर रहे हैं बेटा, in case of long run सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट कमाते हैं। क्या कमाते हैं, नॉर्मल प्रॉफिट कमाते हैं। दोबारा से देख लो क्या है, पहला मैंने लिया extra normal profit. Extra normal profit में क्या हो रहा था, बहुत सारे प्रॉफिट बहुत हो रहा है, फर्म आएंगी, एंटर करेगी, एंटर करेगी तो सप्लाई बढ़ेगी, डिमांड उतनी है तो प्राइस क्या हो जाएगा, कम। जहां पे एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट था वो फिर से कन्वर्ट हो जाएगी इनटू अ नॉर्मल प्रॉफिट। वहां पे क्या था मैम, लॉसेज हो रहा था, अब बिजनेसमैन छोड़ के चले गए, बिजनेस लॉस हो रहा था, इस चक्कर में वो एग्जिट कर गए, एग्जिट कर गए तो सप्लाई क्या होगी, कम होगी, डिमांड ज्यादा है, डिमांड ज्यादा है तो प्राइस क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। मैम प्राइस ज्यादा होने से क्या हुआ भाई, एक्स्ट्रा नॉर्मल लॉसेज जो थे वो कन्वर्ट होके किसमें हो गए भाई, नॉर्मल प्रॉफिट, क्योंकि प्राइस ज्यादा है, प्राइस ज्यादा है तो पैसा आने लग गया उनके पास, बेच के पैसा ज्यादा आने लग गया, यानी जो लॉसेज हो रही थी फर्म्स को वो फिर से किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, नॉर्मल प्रॉफिट में। इजी, अच्छे समझ आया? तो अब यही था बेटा आपका freedom of entry and exit. सबसे पहले आप ये बताओगे कि भाई कोई भी आ सकता है, कोई भी जा सकता है, अगर प्रॉफिट हो रहा है तो कोई भी आ जाए, अगर उनको लॉसेज लग रहा है तो कोई भी छोड़ के जा सकता है, भाग सकता है, है ना। अब हम बात करेंगे in case of short run और in case of long run. Ma'am in case of short run तीन टाइप की सिचुएशन हो सकती है, normal profit, extra normal profit और लॉसेज, जिसको हम एक्स्ट्रा नॉर्मल लॉसेज भी बोल देते हैं, एक्स्ट्रा नॉर्मल लॉसेज भी बोल देते हैं। लेकिन ma'am in case of long run सिर्फ सिर्फ आप क्या कमाते हो, नॉर्मल प्रॉफिट कमाते हो। कैसे नॉर्मल प्रॉफिट कमाते हो मैम? अगर मान लो लेट्स से अगर एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट है तो ये वाली सिचुएशन आ जाएगी मैम, अगर एक्स्ट्रा नॉर्मल लॉसेज है तो भी आप वापस आप किस पे आ जाओगे, नॉर्मल प्रॉफिट पे आ जाओगे। यही आपको एक्सप्लेन करना। अब ध्यान समझो, पेपर में कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि कैसे, क्वेश्चन आ जाता है कैसे परफेक्ट कंपटीशन में लॉन्ग रन में, परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में लॉन्ग रन में एक फर्म सिर्फ सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट कमाती है। तो ये क्वेश्चन आ जाता है हाउ या why a firm only earns normal profit in case of in case of perfect competition market. तो आप यही समझाओगे कि भाई in case of long run सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट इसलिए कमाती है क्योंकि अगर मान लो दो सिचुएशन ले लेते हैं, अगर मान लो इफ इन केस एक फर्म एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट कमा रही है तो बहुत सारी फर्म्स आ जाएंगी, एंटर करेगी मार्केट में, एंटर करेगी तो सप्लाई बढ़ जाएगी, सप्लाई बढ़ने से क्या होगा, डिमांड तो उतनी है, सप्लाई बढ़ने से प्राइस कम हो जाएगा। जहां पे फर्म को एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट हो रहा था वो फिर से कन्वर्ट हो जाएगी into, into a normal profit. लेकिन मैम अगर दूसरा केस ले लेते हैं हम in case of extra normal losses, तो बहुत सारी फर्म छोड़ के चली जाएगी, छोड़ के चली जाएगी, सप्लाई कम, सप्लाई कम, प्राइस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। जहां पे उनका एक्स्ट्रा नॉर्मल लॉसेज हो रही थी वो फिर से कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, into a normal profit. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, मैं पहले ही बता रही हूँ, स्टार मार्क कर लीजिए, कुछ भी क्वेश्चन घूम फिर के यहाँ से आ सकता है, समझ पा रहे हो? हो गया जी, बिल्कुल हो गया जी मैम, ये तो हमें हो गए सारे के सारे फीचर्स हमने पढ़ लिए A to Z. I hope आपको ये वाले फीचर्स में कोई भी डाउट नहीं होगा अभी तक। अब हम फटाफट से देख लेते हैं भाई, अब हम आगे की जो टॉपिक पे पढ़ने वाले हैं वो है अ फर्म अंडर, क्वेश्चन आ जाता है, इंपॉर्टेंट है, A firm under perfect competition is only a price taker, not a price maker. Ma'am ये तो पढ़ ही लिया, प्राइस टेकर ही तो होती है, पीछे से रेट डिसाइड होता है, अपनी मर्जी से प्राइस मेक नहीं करती, बनाती नहीं है। जो रेट पीछे से गवर्नमेंट ने डिसाइड किया, इंडस्ट्री ने डिसाइड किया on the basis of market forces of demand and supply. अब बच्चे ना ये कंफ्यूज हो जाते हैं कई बार, मैम ये ऐसे क्यों बना, डिमांड कर्व को ऐसे क्यों बनाया, सप्लाई कर्व को ऐसे क्यों बनाया। तो एक चीज ये भी सीख लो, यहीं पे ट्रिक सिखा रही हूँ। देखो हमें पता है डिमांड में क्या होता है, नेगेटिव रिलेशन होता है, प्राइस बढ़ा तो डिमांड कम, देख रहे हो ये, ये डिमांड कर्व कैसे बन रही है, डाउनवर्ड स्लोपिंग बन रही है, डाउनवर्ड स्लोपिंग, तो यह आपकी क्या है, डाउनवर्ड स्लोपिंग डिमांड कर्व। अब सप्लाई कर्व देखो, सप्लाई कर्व मैम हमेशा पॉजिटिव रिलेशन होता है, प्राइस बढ़ता है तो सप्लाई बढ़ती है। देखो अगर मैं यहाँ पे देखो, शुरू से देखो, ये प्राइस, ये क्वांटिटी सप्लाई, प्राइस बढ़ा सप्लाई बढ़ी, ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, इन दोनों पॉइंट को अगर मैं ज्वाइन कर दूं तो क्या बनी आपकी, ये बनी सप्लाई कर्व। मैम नीचे से ऊपर जा रही है, अपवर्ड स्लोपिंग है मैम, नीचे से ऊपर जा रही है, सेम देख रहे हो, ऐसे ऐसे, ये क्या है आपकी सप्लाई कर्व। जहां पे डिमांड और सप्लाई मैम कट कर जाती है वो प्राइस डिसाइड हो जाता है। ये प्राइस अब क्या कर दिया, पीछे से रेट आ गया, अब यही प्राइस होगा। अब फर्म अपनी मर्जी से प्राइस को ऊपर नीचे नहीं करेगी, क्योंकि थोड़ा सा प्राइस बढ़ाएगी तो कस्टमर दूसरी जगह चले जाएंगे। वही वाली बात कर रहे हैं कि क्यों प्राइस टेकर है, प्राइस मेकर नहीं है। तो इसके तीन रीजन है। पहला क्या है, large number of buyer and sellers, बात कर चुके हैं, बहुत सारे बायर्स और बहुत सारे सेलर्स है। इस चक्कर में जो सेलर है वो अपनी मर्जी से प्राइस डिसाइड नहीं करता, वो कहाँ से डिसाइड करता है, on the basis of market forces of demand and supply के बेसिस पे डिसाइड होता है। थोड़ा सा भी रेट बढ़ाएगा तो कस्टमर इधर से उधर चले जाएंगे, इसलिए वो रेट को नहीं छेड़ सकता, कोई भी रेट में चेंजेस नहीं ले सकता। इसलिए जो फर्म है वो क्या है, प्राइस टेकर है, नॉट अ प्राइस मेकर। बिल्कुल आगे क्या है मैम, होमोजीनियस प्रोडक्ट है, जो शेप साइज क्वालिटी वेट जो है हर चीज सेम है, डिफरेंट बिल्कुल नहीं है। जीरो प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन है, कोई भी प्रोडक्ट में चेंज नहीं है, इसलिए फर्म प्राइस में छेड़छाड़ नहीं कर सकती, क्योंकि जितने भी दुकानदार है मैम, जितने भी दुकानदार है, हर दु-, दुकानदार के पास होमोजीनियस प्रोडक्ट है, हर दुकानदार के पास जो अनाज है वो एक जैसा है। थोड़ा सा भी अगर एक दुकानदार रेट बढ़ाएगा तो उसके कस्टमर कहाँ चले जाएंगे, दूसरी जगह चले जाएंगे, इसलिए वो प्राइस टेकर है, जो पीछे से रेट आता है वही फॉलो किया जाता है, अपनी मर्जी से प्राइस में छेड़छाड़ नहीं करता। वही वाली बात हो रही है बेटा यहाँ पे भी। आगे मैम क्या है, परफेक्ट नॉलेज। परफेक्ट नॉलेज का मतलब पूरा ज्ञान है, बायर्स को नॉलेज है, अक्लमंद है बायर, उसको पता है भाई मार्केट में क्या रेट चल रहा है। थोड़ा सा भी अगर एक सेलर रेट में चेंज करेगा, छेड़छाड़ करेगा, अगर इस सेलर ने छेड़छाड़ कर दी तो कस्टमर कहाँ चलेगा, दूसरी जगह चले जाएगा, क्योंकि उसको पता है भाई प्रोडक्ट एक जैसा है, जब हर दुकान एक जैसा प्रोडक्ट बढ़ा रहा है, बना रहा है, मतलब बेच रहा है, तो तू कौन होता है रेट बढ़ाने वाला? जब हर जगह हजार रुपए का मिल रहा है तो तू कौन होता है बारह सौ रुपये में बेचने वाला, पंद्रह सौ रुपये में बेचने वाला? तो उसको परफेक्ट नॉलेज है, उसको अवेयरनेस है रिगार्डिंग द प्रोडक्ट, इसलिए फर्म अपना रेट नहीं चेंज कर सकती। थोड़ा सा रेट बढ़ाएगी तो फर्म के जितने भी कस्टमर्स हैं वो कहीं और चले जाएंगे, वही वाली बात हो रही है। इसलिए प्राइस टेकर है, नॉट अ प्राइस मेकर। आता था ये तो मैम, ये तो पुराने पॉइंट्स ही तो हैं, बिल्कुल, बट क्वेश्चन कैसे आए तो आपको पता होना चाहिए कैसे लिखना। क्लियर है? आगे बेटा एक बार डायग्राम भी देख लेते हैं। In case of perfect competition diagram क्या बनता है ये भी मैं आपको बता चुकी हूँ। देखो भाई डायग्राम कैसे बनता है, हमें क्या बोला, मान लो market forces of demand and supply के बेसिस पे ये रेट आया हजार पे, तो हर बार प्राइस क्या रहेगा, सेम रहेगा। प्राइस क्या रहेगा, सेम रहेगा। ये आपका यहाँ पे होता है आपका price, this is your y axis, origin, x axis, quantity, और क्वांटिटी किस में होती है मैम, यूनिट्स में होती है, बिल्कुल यूनिट्स में होती है। और प्राइस किस में होता है मैम, रुपीस में होता है। और जो प्राइस है वो हर बार क्या रहेगा, parallel to X axis, horizontally parallel to X axis का मतलब है प्राइस हमेशा कांस्टेंट रहेगा, क्योंकि जो पीछे से रेट आया वही रेट रहेगा, अपनी मर्जी से प्राइस में छेड़छाड़ नहीं कर सकते। तो हर बार प्राइस क्या रहेगा, कांस्टेंट, चाहे मैं इतना बेचूं, इतना बेचूं, इतना बेचूं, इतना बेचूं, इतना बेचूं, इतना बेचूं, चाहे मैं कितनी क्वांटिटी ऑफ गुड्स बेच लूं, प्राइस रिमेन क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। अगर एक बोरी का रेट हजार पे है मतलब हजार पे ही है। मैं ये नहीं कह सकता कि भाई मैं चार बोरियां बेच रहा हूं तो मैं थोड़ा डिस्काउंट दे दूं, नहीं, यहाँ पे ये बोला सिस्टम नहीं है। एक बोरी हजार पे है, चार बोरी है तो मतलब वो चार हजार पे की ही बिकेगी। क्लियर है? इतना अच्छे समझ आया? तो वही वाली बात हो रही है यहाँ पे। ये क्या है, यहाँ पे डिमांड कर्व, ये जो आपकी डिमांड कर्व है, यहाँ पे इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या है आप खुद बताओ क्या है, इनफाइनाइट है डिमांड। देख रहे हो प्राइस कांस्टेंट है, प्राइस में कोई चेंज नहीं आ रहा, डिमांड इनइलास्टिक है, कितना मर्जी डिमांड में चेंज। इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का मतलब है डिमांड में कितना चेंज आ रहा है, प्राइस में कोई चेंज नहीं आ रहा, प्राइस पीछे से आया कांस्टेंट है, डिमांड में कितना मर्जी चेंज आ सकता है, बढ़ भी सकती है और कम भी हो सकती है, वो वाली बात है। ठीक है जी। तो आप देख रहे हो यहाँ पे इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या है, इन इनफाइनाइट है। क्या है भाई, इनफाइनाइट है। ये रहा इनफाइनाइट, इसको क्या बोलते हो, इनफाइनाइट, जिसको हम बोल देते हैं perfectly, perfectly elasticity of demand. ध्यान समझो बेटा, यहाँ पे मैं क्या बात कर रही हूँ, परफेक्टली इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का मतलब है जितनी मर्जी डिमांड में चेंज आ सकती है, प्राइस में कोई भी चेंज नहीं आ रहा है। बहुत इजी सा चैप्टर था, बहुत सिंपल सा चैप्टर था। आई होप आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ आएगा भाई। Thank you so much last तक बने रहने के लिए। और ऐसे ही बेटा बस अपना प्यार देते रहो, ऐसे ही पढ़ते रहो, जोश से पढ़ते रहो और हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, खुश रहो। Thank you.